aaj ki charchaa में आपका स्वागत है। आज का जो पॉडकास्ट है ये हमारे कुछ subscriber और व्यूअर्स की जो रिकमेंडेशन पर है और ये फोकस है डब्बा की हेल्थ के ऊपर, जिसके लिए बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं लोग और अक्सर जो है उसमें कमेंट्स करते रहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर दूँ, ना तो बॉडी शेमिंग को हम समर्थन करते हैं और ना ही उसके बारे में बात करते हैं। हम सिर्फ बात कर रहे हैं हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि बेसिकली हेल्थ का अच्छा होना बहुत ज़रूरी होता है। जिस तरह से डब्बा जो है अपनी सेहत के प्रति बहुत ज़्यादा लापरवाह हैं, आपने देखा होगा नॉर्मली वो सब जंक फूड खाते हुए दिखाई देते हैं और जंक फूड के अलावा उसके अलावा जो प्रिपरेशन होती है घर के अंदर फूड की प्रिपरेशन, वो भी अनहेल्दी होती है। बिस्कुट का एग्जाम्पल तो सबके सामने है। अब देखिए सीरियस बात क्या है कि सीरियस बात ये है कि अभी अभी इनका एक मिसकैरेज हुआ था। मिसकैरेज के बाद से ये डॉक्टर के टच में हैं, दोनों टच में हैं। अगर दोनों टच में हैं, इससे साफ जाहिर है कि वो बेसिकली प्रिपरेशन कर रहे हैं कि बेबी के लिए, और उसके लिए वो सारी जो अपने ट्रीटमेंट्स हैं वो सब करा रहे हैं। तो इस कॉन्शियस टाइम में बहुत ज़रूरी है, डॉक्टर भी जो है यही सलाह देते हैं कि आप हेल्दी खाना खाइए और हेल्दी टिप्स लीजिए, यानी कि लाइफस्टाइल आपका हेल्दी होना चाहिए। अब देखिए, अगर इनकी हेल्थ की कंडीशन की बात करें तो ये तो एक बात होगी जो हमने बताया कि जो कि ये चाहते हैं फ्यूचर में अपने लिए बेबी के लिए। दूसरी बात अगर बात करें हेल्थ के लिए तो इनको पीसीओएस और पीसीओडी की दोनों की प्रॉब्लम है, और साथ साथ अगर आपको पता हो तो जैसे ये बताते हैं कि इनको थायराइड भी है। तो जब इतनी सारी ये प्रॉब्लम्स हैं तो ऐसे में तो बहुत ज़्यादा आपको केयर करना पड़ेगा अपनी हेल्थ के लिए, यानी आप क्या खाते हैं, क्या लाइफ स्टाइल जीते हैं और कैसे करते हैं। अगर आप ध्यान दें तो इनके व्लॉग्स से जो लाइफ स्टाइल पता लगता है वो ये पता लगता है कि रात को 11 बजे से लेकर रात को 1 बजे के बीच में इनको कॉफ़ी या चाय पीनी है और उसके लिए बाहर जाना है। कॉफ़ी तो एक ऐसी चीज़ हो गई है कि जो एक तरह से ये आप ही समझ लीजिए कि पानी हो गया है कि पानी के बिना जैसे आदमी नहीं रह सकता, कॉफ़ी के बिना नहीं रह सकते। इन हेल्थ कंडीशंस के साथ में ये सब जो हैबिट्स हैं ये बेसिकली आपके लिए प्रॉब्लम है और आप अपनी हेल्थ देख ही रहे हैं किस तरह से दिखा होते जा रही है और किस तरह से आप थक जाते हैं। आपने देखा होगा कुछ भी करने में बहुत जल्दी थक जाते हैं और ऐसा लगता है जैसे सांस भी हाँफने लगे। तो ये सब बॉडी कंडीशंस जो है ना वो ठीक नहीं है। तो आपको एक हेल्दी कंडीशन में आपको आना होगा, वो चाहे खाने पीने की हैबिट हो और या फिर हमारा लाइफ स्टाइल हो, यानी कब उठना है, कब बैठना है, कब कैसे करना है, ये बहुत ज़रूरी है। अगर पीछे की तरफ देखें कि मतलब इनका बॉडी किस तरह से रही है और कैसे रही है, तो पीछे की तरफ देखें तो जब ये पढ़ते थे और पढ़ने के बाद में इन्होंने अपना कैरियर स्टार्ट करने के लिए कोशिश की, जब बीसीए कर लिया था तो तभी जो है दीपिका जी इनके कांटेक्ट में आई और उस टाइम के अगर इनकी इंस्टाग्राम के पोस्ट और बाकी सब चीज़ें देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि ये क्वाइट हेल्दी दिखाई देती थी। तो इसका मतलब इससे पता लगता है कि थोड़ा बहुत बॉडी में आइदर थायराइड की वजह से या किसी की वजह से फ़ैट की थोड़ी टेंडेंसी है। तो उस टाइम में भी ये थोड़ा सा हेल्दी दिखाई देती थी, ज़्यादा दिखाई देती थी। तो उसके ऊपर पूरी तरीके से अच्छा इन्होंने डांसिंग स्कूल भी ज्वाइन किया। इन्होंने जो है ना पहले एक्टिंग क्लास और साथ साथ जो है डांस क्लास भी ज्वाइन की थी। उससे ऐसा लगता है कि शायद ये जो ब्रदर थे इनके, उनके नक्शे कदम पर चलना चाहते थे और कुछ ना कुछ काम पाना चाहती थी इंडस्ट्री में। तो आ, ऐसे में ये उतना शायद इतना सफल नहीं हो पाई उस कैरियर के लिए, पर इन्होंने स्टार्टिंग करी थी। अच्छा, उस टाइम में इन सबको करने के लिए जो दीपिका जी हैं उन्होंने काफ़ी हेल्प की थी और इनको जुम्बा क्लासेस, एरोबिक क्लासेस भी ज्वाइन की थी। वो बेसिकली इसीलिए ज्वाइन की थी कि थोड़ा सा अपने आप को हेल्दी लुक देने के लिए। तो ये ये काम उन्होंने किया था। और उसके बाद में अगर देखें इसमें तो इनके फेस पर भी काफ़ी काम किया गया था और उसके लिए इनके जो दो तीन स्पॉट थे, ब्लैक स्पॉट यानी कि जैसे मस्सा या ऐसा कहते हैं, वो भी इन्होंने सर्जिकल या किसी तरीके से वो भी रिमूव कर रहे थे। और उसके बाद में उसको उन चीज़ों का असर भी दिखाना शुरू हुआ था कि ये पहले से बेटर दिखाई दे रही थी। और इसके बाद में इनकी ब्लॉगिंग पे या कह लीजिए कि किस तरह से बोलते हैं, क्या बात करते हैं, उसको इम्प्रूव करने के लिए ही दीपिका जी ने इनको एक फ़ोन दिलवाया था। और फ़ोन दिलाने के बाद में फिर इन्होंने अपना ब्लॉग चैनल शुरू किया और स्टार्टिंग में उन्होंने उन्हीं को फोकस रखकर ये सब काम किए। तो बेसिकली मैं ये इसलिए बता रहा हूँ कि हिस्ट्री ऐसी रही है कि आपका जो शरीर है, बॉडी है, वो थोड़ा सा फैट गेन करता है। अगर कुछ भी, अगर आप थोड़ा बहुत भी ऊपर नीचे करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है। अभी लगातार इसके बाद में अब देखिए, फिर उसके बाद में इनका शादी का टाइम आया तो तब भी ये थोड़ा सा हेल्दी दिखाई देती थी, लेकिन इन्होंने उसके ऊपर कोई भी काम नहीं किया। और उसके बाद में फिर इन्होंने जब वो ब्राइडल ड्रेस और ये सब पहने तो वो इन पर अच्छी लगी या नहीं लगी, लेकिन लोगों ने इनको एक बैंगन का नाम भी दिया, क्योंकि basically colour of dress was the same, इसलिए लोगों ने इनको इस तरह से बोलना शुरू किया। लेकिन देखिए उसमें भी फेस से ये सब चीज़ें दिखाई देती हैं। अच्छा, उसके बाद में इन्होंने इतने सारे ब्राइडल शूट्स वगैरह कराए शादी के बाद में, तब भी इस लुक के ऊपर इन्होंने कोई काम नहीं किया, देखा नहीं। तो कुल मिला के ये है कि उसके बाद से तो ये इतना केयरलेस हो गए कि इन्होंने अपने हेल्थ की तरफ ध्यान ही नहीं दिया और ये सारी लाइफ स्टाइल जो है ये ये आने लगी। तो हम इस पॉडकास्ट से, क्योंकि हमारे कुछ व्यूअर्स हैं या इनके अपने जो फैंस हैं, वो सब इस बात से चिंतित हैं कि इनकी हेल्थ का ये ध्यान नहीं रखती हैं तो इसकी वजह से इनकी हेल्थ थोड़ा सा ठीक नहीं है और आगे के लिए ये ठीक नहीं है। तो कुल मिला के ये है कि ये ये इसीलिए बनाया गया है कि व्यूअर्स जो चाहते हैं कि थोड़ा सा आप अपनी हेल्थ की तरफ ध्यान दें, अगर वो तक ये पॉडकास्ट पहुंच रहा है और ये जो कॉफ़ी और दूसरा अनहेल्दी फूड है और जो जंक फूड है, इस सबसे हमें बचना चाहिए। सिमिलरली हमें लाइफ स्टाइल को भी अपना सही करना चाहिए कि किस तरह से हम आ, उठते हैं और किस टाइम में हम सोते हैं और उसके बीच में फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ क्या करते हैं, that is much more important for the health. आप फिज़िकल कितना करते हो। तो बस आज का पॉडकास्ट यही तक, और क्योंकि बेसिकली ये रिकमेंडेड पॉडकास्ट था, शायद उन तक पहुंच गया होगा जो ये सब बात इसके ऊपर बात करना चाहते थे। और मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। अगर आपको ये पॉडकास्ट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और subscribe कीजिए और खुशियाँ बांटिए और खुश रहिए। और आने वाले वक्त में अपने रिश्तों की कदर कीजिए, क्योंकि रिश्ते ही होते हैं जो कि हमें आगे ले जाते हैं। शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू.